Welcome to my channel study online 1.11। इस चैनल पे आपको फार्माकोलॉजी पढ़ाई जाती है, ड्रग्स के बारे में इंफॉर्मेशन दी जाती है कि ड्रग्स क्या हैं, कौन कौन से ब्रांड्स अवेलेबल हैं, कौन से डोजेज फॉर्म में ड्रग्स आती हैं, कौन से क्लिनिकल Uses और कॉन्ट्रा इंडिकेशंस हैं। अगर आप ड्रग यूज़ करते हैं तो उसके कौन कौन से Side Effects आपको हो सकते हैं। लिहाजा इसी सिलसिले में जो आज की ड्रग है it is called ovral G tablet. अब ये ड्रग क्या है और ये क्या करती है, इसको जानने के लिए इस वीडियो को पूरा का पूरा देखिए, एंड पे कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Starting with the drug ovral G, clinical use क्या है? ये एक कॉन्ट्रासेप्टिव ड्रग है, कॉन्ट्रासेप्शन के लिए यूज होती है, यानी कि Pregnancy को बचाने या Pregnancy को रोकने के लिए, ताकि कभी कोई खातून प्रेग्नेंट ना हो, उसके लिए टैबलेट यूज़ की जाती है, कॉन्ट्रासेप्शन है। तो मुख्तलिफ तरीके हैं इसके, या तो ये ख़ातून में जो एग है उसको रिलीज़ ही ना होने दें या फिर फर्टिलाइजेशन ना होने दें। और याद रखिए अगर आप इसकी dose मिस करते हैं तो फिर कॉन्ट्रासेप्शन फेलियर भी हो सकता है, यानी कि हो सकता है कि हमल ठहर जाए। तो अपने डॉक्टर से कांटेक्ट करें। और Pregnancy में क्या यूज़ है इसका, कि इसके अंदर दो तरह की ड्रग्स हैं, एक है नॉर्जेस्ट्रल और एक है ethinyl estradiol. अब ये कॉन्ट्रासेप्शन के लिए इस्तेमाल होती हैं और इन्हीं के फिर डिफरेंट मैकेनिज्म है कि जिसके ज़रिए वो कॉन्ट्रासेप्शन को रोक करवाती हैं और कंसेप्शन को रोकती हैं। लेकिन याद रहे कि आपने इस तरह की ड्रग कभी भी खुद से यूज़ नहीं करनी। लाजमी है कि आपका डॉक्टर, आपकी गायनाकोलॉजिस्ट आपको बेहतर तरीके से गाइड करें और फिर आप उनसे मशवरा करने के बाद ऐसे ड्रग्स का इस्तेमाल करें जो वो हिदायत दें, उन हिदायत पे अमल करें। इसकी वजह से nausea, vomiting, headache, bloating, breast tenderness, swelling of the ankles and feet, fluid retention, weight change हो सकता है, वेजाइनल ब्लीडिंग हो सकती है, स्पॉटिंग हो सकती है, डिफरेंट Side Effects इसके हो सकते हैं। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए, इस तरह की ड्रग्स कभी भी खुद से आपने यूज़ नहीं करनी। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपकी एजुकेशनल पर्पज़ के लिए है, आपको सिर्फ इस ड्रग के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है। ये वीडियो क्लिनिकल यूज़ के लिए नहीं है, ना ही आपके पर्सनल यूज़ के लिए है कि आप इस वीडियो के तहत कोई ड्रग इस्तेमाल कीजिए। याद रखिए ये आपके लिए जानलेवा साबित हो सकता है अगर आपने इस तरह की ड्रग को ख़ुद से इस्तेमाल करना शुरू कर दिया और अपने डॉक्टर से मशवरा नहीं किया। लिहाजा आप लाजमी अपने गायनेकोलॉजिस्ट से मशवरा करें और उनके मशवरे के मुताबिक ही आप इस ड्रग का इस्तेमाल कीजिए। इसके अलावा भी अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। साथ साथ हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मज़ीद आने वाली वीडियोस को देखिए ताकि आपको एक कंप्लीट फार्माकोलॉजी की गाइडलाइंस मिल सकें। और बहुत शुक्रिया आपका, अपना ख्याल रखिए।